हजरत बाबा सैयद रहमतुल्लाह अलैह की 28 नवंबर से सालाना उर्स शुरू था, जिसका समापन बुधवार 3 नवंबर को कव्वाली और कुल शरीफ की फातिया आम लंगर के साथ किया गया। इस दरमियान बड़ी ही कड़ाई से corona नियमों का पालन किया गया। corona के कारण सामाजिक कार्यक्रमों पर पाबंदी लाई गई थी। हालांकि वर्तमान स्थिति में सामाजिक कार्यक्रमों में रियायती दी गई है, पर अभी भी corona गया नहीं है। इस चीज को समझते हुए हजरत बाबा सैयद रहमतुल्लाह अलैह की सालाना उर्स को बड़ी ही सादगी से मनाने की जानकारी दरगाह कमेटी की ओर से दी गई थी। इसी के तहत बुधवार 3 नवंबर को दरगाह कमेटी की ओर से कुल शरीफ आम लंगर का आयोजन किया गया था। बड़ी ही सादगी से corona के सभी नियमों का पालन करते हुए इस आम लंगर का आयोजन किया गया। इस दौरान 11 मन के 11 डेक के साथ खाना जायरानों को दिया गया। 28 नवंबर से चल रहे हजरत बाबा सैयद रहमतुल्लाह अलैह की सालाना उर्स का बुधवार को कव्वाली और कुल शरीफ की फातिया आम लंगर के साथ समापन हुआ। इस उर्स के दरमियान दरगाह कमेटी के चेयरमैन सिराज शेख, जावेद शेख, उमेश शेंडी, मोइन भाई, खादिम सैयद हमीद, महेंद्र, मोहम्मद शाकिर खालू और उनके साथीदारों ने इस उर्स को सफल बनाने में कड़ी मशक्कत की। बता दें कि बीते 2 सालों से दरगाह कमेटी की ओर से प्रशासन के नियमों का पालन करते हुए हजरत बाबा सैयद रहमतुल्लाह अलैह का उर्स नहीं मनाया गया था। कैमरा पर्सन माइकल के साथ दिशा हटवार, BCN news, nagpur.